हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी को आपके अपने channel conceptual study with Ritesh में एक बार पुनः स्वागत है। और इस वीडियो में स्टूडेंट्स हम सी सी टू का यानी Understanding India का आपका यूनिट वन कवर करवाने वाले हैं, जो कि भारत की संस्कृति की पृष्ठभूमि है, ठीक है। और इसमें स्टूडेंट्स एक नंबर का हड़प्पा सभ्यता और वैदिक युग, इस वीडियो में इसी पर चर्चा होगा स्टूडेंट्स, और सारा क्वेश्चंस का आंसर करवा दिया जाएगा, यानी कि आपका जितने भी क्वेश्चन आंसर होंगे सारा इससे मेंटेन आपका हो जाएगा, ठीक है। ये हड़प्पा और सभ्यता और वैदिक युग से। तो वीडियो को शुरू करते हैं स्टूडेंट्स, उससे पहले अगर आप चैनल में नए होंगे तो ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि आने वाले समय में स्टूडेंट्स सारा कॉमन कोर्सेज का सारा वीडियो करवा दिया जाएगा, ठीक है। और भी यूजी पीजी के सारे previous year questions, important question सारे सेमेस्टर का करवा करवाए जाएंगे इस चैनल में, तो ज़रूर से सब्सक्राइब करके रखिएगा, ठीक है स्टूडेंट्स। तो वीडियो को शुरू करते हैं। जैसे कि स्टूडेंट्स ये हमारा आपका भारत की संस्कृति की पृष्ठभूमि से है हड़प्पा सभ्यता और वैदिक युग। तो सबसे पहले जानेंगे स्टूडेंट्स हड़प्पा सभ्यता के बारे में, ठीक है। हड़प्पा सभ्यता क्या था स्टूडेंट्स? सभ्यता यानी कि कोई सभ्यता पहले निवासित थी, ठीक है। और हड़प्पा एक जगह का नाम है, और इसका खोज जो किया था स्टूडेंट्स हड़प्पा नामक जगह था, ठीक है, उसका उत्खनन किया था उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में दयाराम साहनी ने, ठीक है। तो क्वेश्चन आ जाएगा अगर कि हड़प्पा सभ्यता का उत्खनन, हड़प्पा का उत्खनन कौन करवाया, ठीक है, या खोज किसने किया, तो उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में दयाराम साहनी ने। इस प्रकार इस सभ्यता का नाम हड़प्पा सभ्यता रखा गया। वह राखलदास बनर्जी को मोहनजोदड़ो का खोजकर्ता माना गया, ठीक है। हड़प्पा सभ्यता का खोजकर्ता उन्नीस सौ दयाराम साहनी को माना जाता है और मोहनजोदड़ो का खोजकर्ता राखलदास बनर्जी को माना जाता है। और प्रमुख नगरों के बारे में जानते हैं कौन कौन से नगर हैं। हड़प्पा है पंजाब पाकिस्तान में है, मोहनजोदड़ो सिंध पाकिस्तान लरकाना जिला में है, लोथल गुजरात में है, कालीबंगा राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में है, बनवाली हरियाणा के फतेहाबाद जनपद में, आलिम आलमगीरपुर उत्तर प्रदेश के मेरठ जिले में है, सुतकांगेडोर पाकिस्तान के बलूचिस्तान प्रांत में है, और कोटदीजी सिंध पाकिस्तान में है, चन्हुदड़ो पाकिस्तान में, सुरकोतड़ा गुजरात के कच्छ जिले में है, ठीक है। ये आपका अगर बोल दिया जाए कि इसके प्रमुख स्थलों के बारे में बताइए तो ये आपको लिखना है, ठीक है स्टूडेंट्स। और यहाँ नगर निर्माण योजना के बारे में है। नगर निर्माण योजना के बारे में अगर क्वेश्चन आएगा कि हड़प्पा सभ्यता की नगर निर्माण योजना के बारे में बताइए तो ये लिखना है। हड़प्पा तथा मोहनजोदड़ो दोनों नगरों के अपने दुर्ग थे, यहाँ जहाँ शासक वर्ग का परिवार रहता था, ठीक है। एक जो था दोनों नगर थे स्टूडेंट्स, हड़प्पा और मोहनजोदड़ो दोनों नगर थे, ठीक है। और वहाँ एक दुर्ग रहता था, यानी कि एक कवरेज एरिया रहता था, एक एरिया अलग टाइप का रहता था, दुर्ग उसको कहते थे, ठीक है। प्रत्येक नगर में दुर्ग के बाहर एक उससे निम्न स्तर का शहर था, यानी कि एक दुर्ग था बढ़िया राजाओं का घर जैसा, और एक दूसरा जो था था गांव जैसा, यानी कि शहर जैसा, ठीक है, कि दूसरे लोग मतलब कि निम्न प्रकार के लोग रहते थे, और जो दुर्ग था वहाँ कुछ उच्च प्रकार के लोग रहते थे, ठीक है। तो देखते हैं स्टूडेंट्स, जहाँ ईंटों के मकानों में सामान्य लोग रहते थे, इन नगर भवनों के बारे में विशेष बात ये थी कि ये जाल की तरह विन्यस्त थे, ठीक है। जो निम्न शहर था स्टूडेंट्स उसमें ईंटों से बनाया गया था, ठीक है। और जो ये जो पूरा भवन था स्टूडेंट्स ये जाल की तरह थी, ठीक है, यानी सड़कें एक दूसरे को समकोण पर काटती थी। सड़कें जो थी स्टूडेंट्स इस प्रकार से एकदम समकोण पर काटती थी, इस तरह से एकदम सड़कें थी, ठीक है। और नगर अनेक आयताकार खंडों में विभक्त हो जाता था। जो नगर था इस तरह से जैसे कि होगा स्टूडेंट्स, आप ही मान लीजिए, ठीक है, इस तरह से जैसे कि होगा, सड़कें जाएंगी आएंगी, तो जो नगर होगा, शहर होगा, ये, ये अपने आप चर मतलब आयताकार आकृति में हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से थी। ये बात सभी सिंधु बस्तियों पर लागू होती थी, चाहे वो चाहे वे छोटी हों या बड़ी। हड़प्पा तथा मोहनजोदड़ो के भवन बड़े होते थे। वहाँ के स्मारक इस बात के प्रमाण हैं कि वहाँ के शासक मजदूर जुटाने और कर संग्रह में परम कुशल थे। ईंटों की बड़ी बड़ी इमारत देखकर सामान्य लोगों को भी यह लगेगा कि ये शासक कितने प्रतापी और प्रतिष्ठावान थे, ठीक है। यहाँ का जो ईंटा था बहुत ही बढ़िया था, ठीक है। और ऐसा लगता था कि जो यहाँ का जो शासक था बहुत ही कर वसूली में तेज था। अब धार्मिक जीवन के बारे में अगर क्वेश्चन आ जाएगा स्टूडेंट्स तो इसको लिखना है, ठीक है। हड़प्पा में पक्की मिट्टी की स्त्री मूर्तिकाएं भारी संख्या में मिली हैं। एक मूर्ति में स्त्री के गर्भ से निकलता एक पौधा दिखाया गया। विद्वानों के मत में यह पृथ्वी देवी की प्रतिमा है और इसका निकट संबंध पौधों के जन्म और वृद्धि से रहा होगा, ठीक है। तो उस और इसलिए मालूम होता है कि यहाँ के लोग धरती को उर्वरता की देवी समझते थे और इसकी पूजा उसी तरह से करते थे जिस तरह मिस्र के लोग नील नदी की देवी आइसिस की करते थे, ठीक है। लेकिन प्राचीन मिस्र की तरह यहाँ का समाज भी मातृ प्रधान था कि नहीं, यह कहना मुश्किल है। कुछ वैदिक सूत्रों में पृथ्वी माता की स्तुति है। धोलावीरा के दुर्ग में कुआं मिला है, इसमें नीचे की तरफ जाती सीढ़ियाँ और उसमें एक खिड़की है जहाँ दीपक जलाने के सबूत मिलते हैं। उस कुएं में सरस्वती नदी का पानी आता था, तो शायद सिंध घाटी सिंधु घाटी के लोग उस कुएं के जरिए सरस्वती की पूजा करते थे। यानी उसमें कुल मिलाकर यहाँ जो थी मातृ देवी की पूजा होती थी, ठीक है। आर्थिक जीवन के बारे में जानते हैं स्टूडेंट्स, जैसे कि सिंधु सभ्यता की अर्थव्यवस्था कृषि प्रधान थी, किंतु व्यापार एवं पशुपालन में प्रचलन में था, ठीक है। यहाँ के निवासियों से विश्व में सबसे पहले कपास की खेती करना शुरू किए, जिसे यूनान के लोगों ने सिंडन कहने लगे, ठीक है। यहाँ के लोग आवश्यकता से अधिक अनाज का उत्पादन करते थे। इसके अलावा कपड़े, जौहरी का काम, मनक का काम भी प्रचलित था, जिसे विदेशों में निर्यात किया जाता था, ठीक है। यहाँ इतने सारे कार्य किए जाते थे, कृषि किया जाता था, पशुपालन किया जाता था, व्यापार किया जाता था, तो ये सारा किया जाता था। राजनीतिक जीवन के बारे में जानते हैं, इतना तो स्पष्ट है कि हड़प्पा की विकसित नगर निर्माण प्रणाली, विशाल सार्वजनिक स्नानागारों का अस्तित्व और विदेशों से व्यापारिक संबंध किसी बड़ी राजनीतिक सत्ता के बिना नहीं हुआ होगा, पर इसके पुख्ता प्रमाण नहीं मिले हैं कि ये यहाँ के शासक कैसे थे और शासन प्रणाली का स्वरूप क्या था। लेकिन नगर व्यवस्था को देखकर लगता है कि कोई नगर निगम जैसी स्थानीय स्वशासन वाली संस्था थी।
कैसे पता चल सकता है स्टूडेंट्स जब उस सभ्यता का मतलब सारा पूरा विध्वंस हो गया, पतन हो गया, ठीक है, कुछ उसके बारे में है ही नहीं, मतलब ना के बराबर है, तो कैसे पता कर सकते हैं कि वहाँ राजा रहता था कि प्रजा रहता था, कि लोकतंत्रात्मक प्रणाली थी या राजतंत्रात्मक प्रणाली थी। तो कुछ कुछ जो पता चला है स्टूडेंट्स इतना सुंदर से, मतलब जैसे कि समकोण पर बांटना, इस तरह से नियम कानून बनाना, तो इससे तो प्रतीत होता है कि कुछ ना कुछ तो वहाँ राजतंत्र, कुछ ना कोई ना कोई तो ऐसा होगा जो सबको कमांड करता होगा, ठीक है, ऐसा तो लगता है स्टूडेंट्स। इसको भी आपको लिखना है उसमें, ठीक है, क्यों लगता है सो इससे लगता है कि शासक वहाँ थे, ठीक है, और ऐसा लगता है कि कोई नगर निगम जैसी स्थानीय शासन वाली संस्था थी, लगता है कि कुछ शासन शासन चलाने वाली कोई संस्था थी। अब पतन के बारे में जानते हैं स्टूडेंट्स, इसके पतन के बारे में आपका क्वेश्चन आ सकता है। यह सभ्यता मुख्यतः छब्बीस सौ ईसा पूर्व से उन्नीस सौ ईसा पूर्व तक रही। ऐसा आभास होता है कि यह सभ्यता अपने अंतिम चरण में ह्रासोन्मुख थी। इस समय मकानों में पुरानी ईंटों के प्रयोग की जानकारी मिलती है। इसके विनाश के कारणों पर विद्वान सहमत नहीं है। सिंधु घाटी सभ्यता के अवसान के पीछे विभिन्न तर्क दिए जाते हैं, जैसे आक्रमण, जलवायु परिवर्तन एवं पारिस्थितिकी असंतुलन, बाढ़ तथा भूतात्विक परिवर्तन, महामारी, आर्थिक कारण आदि। ऐसा लगता है कि इस सभ्यता के पतन का कोई एक कारण नहीं था, बल्कि विभिन्न कारणों के मेल से ऐसा हुआ है, जो अलग अलग समय में या एक साथ होने की संभावना है। मोहनजोदड़ो में नगर और जल निकास की व्यवस्था से महामारी की संभावना कम लगती है। विभीषण अग्निकांड के भी प्रमाण प्राप्त हुए हैं। मोहनजोदड़ो एक कमरे से चौदह नर कंकाल मिले हैं, जो आक्रमण, आगजनी, महामारी के संकेत हैं। बहुत सारे विद्वान स्टूडेंट्स जो इतिहास वेत्ता लोग हैं, बहुत सारे तर्क दिए हैं कि आग से हुआ है, तो कोई बोले बाढ़ से हुआ है, तो कोई बोले आक्रमण से हुआ होगा, इसी प्रकार से बोला गया, ठीक है स्टूडेंट्स। अब देखते हैं सेकंड पॉइंट, वैदिक युग। हड़प्पा सभ्यता का उतना ही क्वेश्चन, उतने में ही आपका सारा क्वेश्चन मेंटेन हो जाएगा, ठीक है। और अब वैदिक युग पर चलते हैं, ठीक है। प्राचीन भारत में सिंधु घाटी सभ्यता के पश्चात जिस नवीन सभ्यता का विकास हुआ उसे ही आर्य सभ्यता अथवा वैदिक सभ्यता के नाम से जाना जाता है। इसमें बता रहा है स्टूडेंट्स कि सिंधु घाटी सभ्यता जो था उसके पश्चात जो विकास हुआ वो वैदिक सभ्यता का विकास हुआ। वैदिक सभ्यता ही हिंदू सभ्यता है। इस काल की जानकारी हमें मुख्यतः वैदिक साहित्य से प्राप्त होती है। इसका जानकारी हमें किससे प्राप्त होती है? वैदिक साहित्य से, जिसमें सब जिसमें ऋग्वेद सर्वप्राचीन होने के कारण सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। जो ऋग्वेद है स्टूडेंट्स वो सर्वप्राचीन है, ठीक है, सबसे ज़्यादा पुराना है। वैदिक काल को ऋग्वैदिक या पूर्व वैदिक काल, जो ऋग जो वैदिक काल है स्टूडेंट्स इसको ऋग्वैदिक या पूर्व वैदिक काल पंद्रह सौ से एक हज़ार ईसा पूर्व तथा उत्तर वैदिक काल एक हज़ार से छः सौ ईसा पूर्व में बांटा गया है। वैदिक काल या वैदिक युग पंद्रह सौ से पाँच सौ ईसा पूर्व शहरी सिंधु घाटी सभ्यता के अंत और उत्तरी मध्य गंगा में शुरू होने वाले एक दूसरी शहरीकरण के बीच उत्तरी भारतीय उपमहाद्वीप के इतिहास में अवधि है, ठीक है। तो इसका काल आपको पता चल गया, सारा कुछ पता चल गया, ठीक है। हड़प्पा सभ्यता के बाद इस सभ्यता विकास हुआ था। नामकरण और देश काल, ठीक है। वैदिक सभ्यता का नाम ऐसा इसलिए पड़ा कि वेद उस काल की जानकारी का प्रमुख स्रोत है। वेद चार हैं, ऋग्वेद, सामवेद, अथर्ववेद और यजुर्वेद। इनमें से ऋग्वेद की रचना सबसे पहले हुई थी। ऋग्वेद में ही गायत्री मंत्र है जो सावित्री सूर्यदेव को समर्पित है, ठीक है। तो इससे सारा क्वेश्चन आपका आने का पूरा एकदम हंड्रेड परसेंट संभावना है, ठीक है। तो सारे को बढ़िया से पढ़ लेना, लिख लेना है। ऋग्वेद के काल निर्धारण में विद्वान एकमत नहीं है। सबसे पहले मैक्स मूलर ने वेदों के काल निर्धारण का प्रयास किया। उसने बौद्ध धर्म पाँच सौ पचास ईसा पूर्व से पीछे की ओर चलते हुए वैदिक साहित्य के तीन ग्रंथों की रचना को मनमाने ढंग से दो सौ दो सौ वर्षों का समय दिया है और इस तरह ऋग्वेद की रचना काल को बारह सौ ईसा पूर्व के करीब मान लिया, पर निश्चित रूप से उसके आंकलन का कोई आधार नहीं था, ठीक है। जो बोला स्टूडेंट्स मैक्स मूलर, वो बोला कि ऋग्वेद जितने भी मतलब वेद की रचना हुआ है वो बारह सौ ईसा पूर्व के लगभग में हुआ है, ठीक है, जिसका कोई ऐसा ऐसे ही बोला, ठीक है, अंदाजे, तो कोई बात नहीं स्टूडेंट्स, ठीक है, हम लोग को वही पढ़ना है। वैदिक काल को मुख्यतः दो भागों में बांटा जा सकता है। जो वैदिक काल है इसको दो भागों में बांट के पढ़ सकते हैं, ऋग्वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल। ऋग्वैदिक काल आर्यों के आगमन के तुरंत बाद का काल था जिसमें कर्मकांड गौण थे, पर उत्तर वैदिक काल में हिंदू धर्म में कर्मकांडों की प्रमुखता बढ़ गई, ठीक है। अब ऋग्वैदिक काल के बारे में जानते हैं स्टूडेंट्स, जैसे कि पंद्रह सौ से एक हज़ार ईसा पूर्व, ठीक है। इस काल की तिथि निर्धारण जितनी विवादास्पद रही है उतनी ही इस काल के लोगों के बारे में सटीक जानकारी। इसका एक प्रमुख कारण यह भी है कि इस समय तक केवल इसी ग्रंथ ऋग्वेद की रचना हुई थी, जो पंद्रह सौ से एक हज़ार ईसा पूर्व है स्टूडेंट्स, इसके बीच में सिर्फ ऋग्वेद का ही रचना हुआ था, ठीक है। मैक्स मूलर के अनुसार आर्य का मूल निवास मध्य एशिया है। जो मैक्स मूलर है उसके अनुसार जो आर्यों का जो मूल निवास स्थान था वो एशिया था, ठीक है। आर्यों द्वारा निर्मित सभ्यता वैदिक काल कहलाई। आर्यों द्वारा विकसित सभ्यता ग्रामीण सभ्यता कहलाई। आर्यों की भाषा संस्कृत थी, तो आर्यों की भाषा क्या थी? संस्कृत थी, ठीक है। और ये एशिया में निवास करते थे और एशिया से आ गए भारत में, और भारत में जब रहने लगे हड़प्पा सभ्यता के बाद तो ये जो सभ्यता विकसित हुई इसको वैदिक सभ्यता कहते हैं, ठीक है, या आर्यों की सभ्यता। मैक्स मूलर ने जब अटकलबाजी करते हुए इसे बारह सौ ईसा पूर्व से आरंभ होता बताया था, लेख का आरंभ देखे <coughs> तो उसके समकालीन विद्वान डब्ल्यू डी हिटनी ने इसकी आलोचना की था की थी कि उसके बाद मैक्स मूलर ने स्वीकार किया था कि पृथ्वी पर कोई ऐसी शक्ति नहीं है जो निश्चित रूप से बता सके कि वैदिक मंत्रों की रचना एक हज़ार ईसा पूर्व में हुई थी या पंद्रह सौ ईसा पूर्व में या दो हज़ार या तीन हज़ार में। बाद में मैक्स मूलर बताया था स्टूडेंट्स कि कोई ऐसी शक्ति नहीं है जो कि करेक्ट टाइम पीरियड बता पाए, ठीक है। तो ऐसा कहना भी सही था। ऐसा माना जाता है कि आर्यों का एक समूह भारत के अतिरिक्त ईरान, फारस और यूरोप की तरफ भी गया था। जो आर्यों की जो सभ्यता थी एशिया की तरफ से जो आई थी वो सिर्फ भारत ही नहीं आया, यूरोप भी गया, ईरान भी गया, यूनान भी गया, ठीक है, उधर भी गया। ईरानी भाषा के प्राचीनतम ग्रंथ अवेस्ता की सूक्तियाँ ऋग्वेद में मिलती जुलती हैं। ऋग्वेद जो प्राचीन ग्रंथ है ईरान का वो अवेस्ता है, ठीक है, उसमें भी इसके बारे में कुछ कुछ पता चलता है। अगर इस भाषिक समरूपता को देखें तो ऋग्वेद की रचना काल एक हज़ार ईसा पूर्व आता है। जो ऋग्वेद का, का जो रचना है वो एक हज़ार ईसा पूर्व आता है इसके अनुसार, ठीक है। लेकिन बोगाज कोई बोगाज कोई अभिलेख है, ठीक है, एशिया माइनर में है पाए गए। चौदह सौ ईसा पूर्व के अभिलेख में हिंदू देवताओं इंद्र, मिता मित्रावरुण, नासत्य इत्यादि को देखते हुए इसका काल और पीछे माना जा सकता है, ठीक है।
और देखते हैं बाल गंगाधर तिलक ने ज्योतिषीय गणना करके इसका काल छः हज़ार ईसा पूर्व माना था। हरमोन जैकोबी ने जहां इसे पैंतालीस सौ ईसा पूर्व से पच्चीस सौ ईसा पूर्व के बीच में आंका था, वहीं सुप्रसिद्ध संस्कृत विद्वान विटरनिट्ज ने इसे तीन हज़ार ईसा पूर्व का बताया था। सब लोग अपना अपना समय बता रहे हैं कि लगभग इतना साल पूर्व आया होगा, इतना साल पूर्व आया होगा, ठीक है। लेकिन हम लोग को जो मानना है पंद्रह सौ से पाँच सौ ईसा पूर्व के बीच में मानना है, ठीक है। अब उत्तर वैदिक काल हो गया स्टूडेंट्स, तो उत्तर वैदिक काल कब से कब है? एक हज़ार ईसा पूर्व से छः सौ ईसा पूर्व। ऋग्वैदिक काल में आर्यों का निवास स्थान सिंधु तथा सरस्वती नदियों के बीच में था। बाद में वे संपूर्ण उत्तर भारत में फैल चुके थे। सभ्यता का मुख्य क्षेत्र गंगा और उसकी सहायक नदियों का मैदान हो गया था। गंगा को आज भारत की सबसे पवित्र नदी माना जाता है। इस काल में विश्व का विस्तार होता गया और कई जन विलुप्त हो गए। भारत भरत, त्रित्सु और त्रिवर्त जैसे जनु जन राजनीतिक हलकों से गायब हो गए, जबकि पुरु पहले से अधिक शक्तिशाली हो गए। पूर्वी उत्तर प्रदेश और बिहार में कुछ नए राज्यों का विकास हो गया, जैसे काशी, कौशल, विदेह, मगध और अंग। जो वो जब आए स्टूडेंट्स, उत्तर वैदिक काल जब आया तो बहुत सारे लोगों, बहुत सारे जगहों का विकास हुआ, ठीक है। तो यही सब हुआ स्टूडेंट्स। और देखते हैं ऋग्वैदिक काल में सरस्वती नदी को सबसे महत्वपूर्ण माना जाता था, ठीक है। ऋग्वेद ऋग्वैदिक काल में जो सरस्वती नदी थी वो महत्वपूर्ण मानी जाती थी। गंगा का एक बार और यमुना नदी का उल्लेख तीन बार हुआ है। इस काल में कौशाम्बी नगर में पहली बार पक्की ईंटों का प्रयोग हुआ किया गया था। इस काल में वर्ण व्यवसाय के बजाय जन्म के आधार पर निर्धारित होने लगे, ठीक है। जो जो उत्तर वैदिक काल उसमें जो वर्ण था, वर्ण व्यवसाय, वो जन्म के आधार पर निर्धारित होने लगे, ठीक है, उत्तर वैदिक काल में। और पहले होते थे उसके कार्य के आधार पर। धार्मिक स्थिति देखते हैं आर्य एक ईश्वर पर विश्वास करते थे। जो आर्य होते थे वो एक ईश्वर पर विश्वास करते थे, ठीक है। यहाँ प्राकृतिक मानव के हित के लिए ईश्वर से कामना की जाती थी। वे मुख्य रूप से केवल ब्राह्मण ब्रह्मांड को धारण करने वाला वाले एकमात्र परमपिता परमेश्वर के पूजक थे। वैदिक धर्म पुरुष प्रधान धर्म था, स्वर्ग या अमरत्व की परिकल्पना नहीं थी उस समय, ठीक है। वैदिक धर्म पुरोहितों व यज्ञ से नियंत्रित धर्म था। पुरोहित ईश्वर एवं मानव के बीच मध्यस्थ था। जो पुरोहित होता था वो ईश्वर और मानव के बीच मध्यस्थ का काम करता था। मनुष्य एवं देवता के बीच मध्यस्थ की भूमिका निभाने वाले देवता के रूप में अग्नि की पूजा की जाती थी। वैदिक देवताओं का स्वरूप महिमा मंडित मानवों का है। ऋग्वेद में तैंतीस प्रकार के तत्वों, दिव्य गुणों से युक्त पदार्थों का उल्लेख है, ठीक है। इतना सारा उल्लेख है फ्रेंड्स। वैदिक साहित्य के बारे में जानते हैं। वैदिक साहित्य में चार वेद एवं उनकी संहिताओं, ब्राह्मण, आरण्यक, उपनिषदों एवं वेदांगों को शामिल किया जाता है। वेदों की संख्या चार है, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद, ठीक है। ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद विश्व के प्रथम प्रामाणिक ग्रंथ हैं। वेदों को अपौरुषेय कहा गया है। गुरु और द्वारा शिष्यों को मौखिक रूप से कंठस्थ कराने का कारण कराने के कारण वेदों को श्रुति की संज्ञा दी गई है, ठीक है।
हो गया धार्मिक स्थिति स्टूडेंट्स। अब राजनीतिक स्थिति, इसको लिख लेना है, ठीक है। राजनीतिक स्थिति में स्टूडेंट्स ऋग्वैदिक काल मुख्यतः एक कबीलाई व्यवस्था वाला शासन था जिसमें सैनिक भावना प्रमुख था। राजा को गोमत भी कहा जाता था। राजा को क्या कहा जाता था? गोमत भी, ठीक है। वैदिक काल में राजतंत्रात्मक प्रणाली प्रचलित थी। इन जो वैदिक काल था उसमें राजतंत्रात्मक प्रणाली प्रचलित थी, ठीक है। ये राजनीतिक स्थिति, इसमें शासन का प्रमुख राजा होता था। राजा वंशानुगत तो होता था परंतु ज, उन जनता उसे हटा सकती थी। वह क्षेत्र विशेष का नहीं बल्कि जन विशेष का प्रधान होता था। राजा युद्ध का नेतृत्व करता था, उसे कर वसूलने का अधिकार नहीं था। जनता द्वारा स्वेच्छा से दिए गए भाग से उसका खर्च चलता था। किसका? राजा का। सभा, समिति तथा विद्युत नामक प्रशासनिक संस्थाएं थी। अथर्ववेद में सभा एवं समिति को प्रजापति की दो पुत्रियां कहा गया है। समिति का महत्वपूर्ण कार्य राजा का चुनाव करना था। समिति का प्रधान ईशान या पति कहलाता था। जो समिति का प्रधान था वो कौन क्या कहलाता था? पति या फिर ईशान। विदथ में स्त्री एवं पुरुष दोनों सम्मिलित होते थे। नववधुओं का स्वागत, धार्मिक अनुष्ठान आदि सामाजिक कार्य विदथ में होते थे। जो विदथ था उसमें सामाजिक कार्य होता था, शुभ कार्य होता था, ठीक है। सभा श्रेष्ठ की संस्था थी। समिति आम जनप्रतिनिधि सभा थी एवं विदथ सबसे प्राचीन संस्था थी। जो विदथ थी सबसे प्राचीन संस्था थी। ऋग्वेद में सबसे ज़्यादा बार उल्लेख विदथ का एक सौ बाईस बार हुआ है। सैन्य संचालन वरात, गण एवं सर्ध नामक कबीलाई संगठन करते थे। शतपथ ब्राह्मण के अनुसार अभिषेक होने पर राजा मह बन जाता था। राजसूय यज्ञ करने वाले की उपाधि राजा तथा वाजपेयी यज्ञ करने वाले की उपाधि सम्राट थी। स्पर्श गुप्तचरों को और पुरूप दुर्गापति को कहा जाता था। राजा का प्रशासनिक सहयोग पुरोहित एवं सेनानी आदि बारह रत्निन करते थे। चारागाह के चारागाह के प्रधान को वाजरपति और एवं लड़ाकू दलों के प्रधान को ग्रामीणी कहा जाता था। ये याद रखना स्टूडेंट्स, ये क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। और देखो पुरोहित को राजा का प्रमुख परामर्शदाता कहता था। सेनानी जो था सेना का प्रमुख, ग्रामीण था ग्राम का सैनिक पदाधिकारी, महिषी राजा की पत्नी, सूत राजा का सारथी, छत्री प्रतिहार था। और देखते हैं संग्रहित कोषाध्यक्ष, भागदूध कर एकत्र करने वाला अधिकारी, अक्षवाप लेखाधिकारी, गोवीकृत वन का अधिकारी, पालागल राजा का मित्र। तो ये सारा था सामाजिक स्थिति है, ठीक है। अच्छा, सामाजिक स्थिति, आर्थिक स्थिति अभी पढ़ना है, तो सामाजिक और आर्थिक स्थिति देख लेते हैं स्टूडेंट्स। ऋग्वेद के दसवें मंडल में चार वर्णों का उल्लेख मिलता है। वर्ण व्यवस्था कर्म आधारित ही दसवें मंडल को परवर्ती काल माना जाता है। तो ये हो गया स्टूडेंट्स। समाज पितृसत्तात्मक था। संयुक्त परिवार प्रथा प्रचलित थी। संयुक्त परिवार मतलब सारे लोग एक ही परिवार में रहते थे, ठीक है। परिवार का मुखिया कुलप कहलाता था। परिवार कुल कहलाता था। कई कुल मिलाकर ग्राम, कई ग्राम मिलाकर विश, कई विश मिला मिलकर जन एवं कई जन मिलकर जनपद बनते थे। अतिथि सत्कार की परंपरा का सबसे ज़्यादा महत्व था। एक और वर्ग पणियों का था जो धनी थे और व्यापार करते थे। भिखारियों और कृषि दासों का अस्तित्व नहीं था। संपत्ति की इकाई गाय थी जो विनिमय का माध्यम भी थी। सारथी और बढ़ई समुदाय को विशेष सम्मान प्राप्त था। अस्पृश्यता, सती प्रथा, पर्दा प्रथा, बाल विवाह आदि का प्रचलन नहीं था। शिक्षा एवं वर चुनने का अधिकार महिलाओं को था। विधवा विवाह, महिलाओं का उपनयन संस्कार, नियोग, गंधर्व एवं अंतर्जातीय विवाह प्रचलित था। वस्त्राभूषण स्त्री एवं पुरुष दोनों को प्रिय थे। ठीक है। जौ यव मुख्य अनाज था। शाकाहार का प्रचलन था। सोमरस अमृत जैसा का प्रचलन था। नृत्य, संगीत, पासा, घुड़दौड़, मल्लयुद्ध, सुड़कर, सुईकर आदि मनोरंजन के प्रमुख साधन थे। अपाला घोष, मैत्रेयी, विश्वावारा, गार्गी और आदि विदुषी महिलाएं थीं। ऋग्वेद में अनार्यों, मूर्ख या दस्यु को मध्यवाय, अस्पष्ट बोलने वाला, अवृत नियमों व्रतों को पालन नहीं करने वाला बताया गया। सर्वप्रथम जाबालोपनिषद में चारों आश्रम, ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ तथा संन्यास आश्रम का उल्लेख मिलता है। आश्रम के बारे में भी आपका क्वेश्चन आ सकता है। अब लास्ट और अंतिम जो है स्टूडेंट्स आर्थिक स्थिति है। ठीक है, क्या था आर्थिक स्थिति वैदिक काल का? अर्थव्यवस्था का प्रमुख आधार पशुपालन एवं कृषि था। ज़्यादा पालतू पशु रखने वाले गोमत कहलाते थे। चारागाह के लिए उत्पत्ति या गव्य शब्द का प्रयोग हुआ है। दूरी को गवयुति, पुत्री को दुहिता, गाय दुहने वाली तथा युद्धों के लिए गविष्टि का प्रयोग होता था। राजा को जनता स्वेच्छा से कर देती थी। आवास घास फूस एवं काष्ठ निर्मित होते थे। ऋण लेने एवं देने की प्रथा प्रचलित थी जिसे कुशीद कहा जाता था। बैलगाड़ी, रथ एवं नाव यातायात के प्रमुख साधन थे।
ये सारा कुछ बताना था फ्रेंड्स, इस सारा को आपको लिख लेना है अपने नोटबुक में, ठीक है, और सारा का तैयारी करना है, आपका एग्जाम में इससे क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है। और ये सारा आपका क्लियर हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट मार्क्स ला सकते हैं अगर आप पूरा बढ़िया से क्लियर करते हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखते हैं, सारा वीडियो को फॉलो करते हैं तो, ठीक है फ्रेंड्स। तो आज के वीडियो में इसी यही बताना था फ्रेंड्स, और चैनल में नए होंगे तो ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा फ्रेंड्स, ताकि इस प्रकार का वीडियो आपको मिलता ही रहेगा, ठीक है, मतलब कि मिलता रहेगा हमेशा। तो स्टूडेंट्स तो ये बताना था, thanks for watching, फिर मिलेंगे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।